हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको एक remote control electricity board बनाकर दिखाने वाला हूं, जिसमें फ्रेंड्स आप पूरे चार इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को कनेक्ट करके रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप इसमें पहले वाले लोड को ऑन करना चाहते हैं तो आपको ए प्रेस करना है, दूसरे वाले लोड के लिए आपको बी और तीसरे वाले लोड के लिए सी और इसी तरह से चौथे वाले लोड के लिए डी प्रेस करना है। यदि फ्रेंड्स आप इन चारों लोड को एक साथ ऑन करना चाहते हैं तो आपको ऑन प्रेस करना है और ऑफ़ करने के लिए ऑफ प्रेस करना है। इसके बाद फ्रेंड्स, यदि आप इसको मैनुअली भी ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो हमने बोर्ड के साथ स्विचेस कनेक्ट करी हैं, जिससे आप इसको मैनुअली भी स्विचेस की मदद से ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमको एक Electricity board लेना है। यदि आप इस बोर्ड को बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जहां पर आप जाकर इस बोर्ड को बनाना सीख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक रिसीवर और एक रिमोट कंट्रोल लेना है। ये फ्रेंड्स आपको मार्केट में या फिर ऑनलाइन मार्केट में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स इसके बाद हमको इसकी वायरिंग को समझना है। तो आप ये देख सकते हैं, ये जो ब्लैक कलर का वायर है ये न्यूट्रल वायर है, जहाँ पर हमको इनपुट देना है। इसके बाद ये दूसरा वाला भी ब्लैक वायर, ये भी न्यूट्रल है। इन दोनों न्यूट्रल को फ्रेंड्स हमको आपस में कनेक्ट कर देना है। इसके बाद ये रेड कलर का वायर फ्रेंड्स 220 वोल्ट के लिए, इन तीनों वायर में फ्रेंड्स हमको इनपुट देना है। इसके बाद फ्रेंड्स ये ग्रीन कलर का वायर हमको चौथी वाली स्विच के साथ कनेक्ट करना है। और फ्रेंड्स ये ब्लू कलर का वायर हमको तीसरी वाली स्विच के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स ये जो वाइट कलर का वायर है इसको हमको दूसरी वाली स्विच के साथ कनेक्ट करना है और इस येलो वाले वायर को हमको पहली वाली स्विच के साथ कनेक्ट कर देना है। तो आइए फ्रेंड्स कनेक्शन को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमको इसमें न्यूट्रल वायर कनेक्ट करना है। तो आपको फ्रेंड्स बोर्ड के न्यूट्रल के साथ ब्लैक वाले वायर को कनेक्ट कर देना है और जो रेड कलर का वायर है उसको आपको फेस के साथ कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको ग्रीन वाले वायर को चौथी वाली स्विच के साथ कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको ब्लू कलर के वायर को तीसरी वाली स्विच के साथ कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको वाइट कलर के वायर को दूसरी वाली स्विच के साथ कनेक्ट कर देना है और चौथे वाले येलो कलर के वायर को आपको पहली वाली स्विच के साथ कनेक्ट करना है। इस तरह से फ्रेंड्स आपको इनके कनेक्शन कर देने हैं। अब हमको फ्रेंड्स फेस और न्यूट्रल वायर को बोर्ड में से कुछ इस प्रकार से निकाल लेना है और जो रिसीवर है इसको कुछ इस प्रकार से आपको रखना है और इस वाइट कलर के एंटीना को फ्रेंड्स आपको बाहर निकाल देना है, जिससे फ्रेंड्स रिमोट कैच करेगा। और इस बोर्ड के स्क्रूप्स को आपको अच्छी तरह से टाइट कर देना है। और ये फ्रेंड्स ये बोर्ड बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ कि किस प्रकार से काम करेगा। तो इस तरह से आपको इसको लाइट के साथ कनेक्ट कर देना है। और इसमें हमने फ्रेंड्स पूरे चार इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस कनेक्ट कर दिए हैं। आप इनको ऑन या ऑफ़ कर सकते हैं डायरेक्ट रिमोट की मदद से। इसमें फ्रेंड्स 30 मीटर की रेंज है जहाँ से ये कैच करेगा।
इसमें फ्रेंड्स आप स्विचेस की मदद से भी मैनुअली भी ऑन ऑफ कर पाएंगे और रिमोट से भी आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।